Hello friends, Ruby's cookbook में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे इडली बड़ा डोसा के साथ खाए जाने वाला red chutney. एक कढ़ाई को गैस के ऊपर चढ़ा दिया है, इसमें दो चम्मच ऑयल डालेंगे। इसमें पाँच छः सूखे मिर्च को डाल के आधा मिनट चला लेंगे और इसके साथ ही तीन बड़ा चम्मच चना दाल को डाल के इसे हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम टू लो ही रहेगा। तो दो से अढ़ाई मिनट में चना दाल हल्का सा भून गया है तो पंद्रह बीस लहसुन का कली को यहाँ पे डाल देंगे। इसके साथ ही एक बड़ा साइज का प्याज को रफली चॉप करके डाला है। तीन हरी मिर्ची को काट कर डालेंगे और एक टुकड़ा अदरक को डालकर प्याज को हल्का सा भून लेंगे। दो तीन मिनट में प्याज हल्का सा भून गया है तो तीन बड़ा साइज के टमाटर को हम रफली चॉप करके यहाँ पे ऐड कर देंगे और टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए इसके लिए स्वाद अनुसार नमक डाल के इसको थोड़ा सा भून लेंगे। ये chutney बनाना जितना इजी है खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो देखिए दो तीन मिनट में टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और प्याज के साथ टमाटर अच्छे से भून भी गया है। तो गैस का फ्लेम हम यहाँ पे ऑफ कर देंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा करके मिक्सी के जार में डाल के chutney पीस लेंगे। तो देखिए chutney पीसकर तैयार है। इसमें तड़का लगाने के लिए एक पैन को गैस के ऊपर चढ़ा देंगे। इसमें एक चम्मच घी चाहे ऑयल डालेंगे। इसमें एक चम्मच सरसों, एक सूखे मिर्च डालेंगे, इसको फूटने देंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ करके कड़ी पत्ता डालेंगे। अब ये तड़का को red chutney के ऊपर डाल देंगे। तो देखिए red chutney बनकर तैयार है। इसके साथ idli, bada dosa कोई भी चीज़ खा सकते हैं। तो फ्रेंड ये south indian red chutney का रेसिपी अच्छा लगा तो please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.